Hello and welcome friends to my channel Learn to Succeed. आज हम सीखने वाले हैं प्रॉब्लम सॉल्व करना स्ट्रेस एंड स्ट्रेन के, जो कि आपका स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स का फर्स्ट यूनिट का क्वेश्चन होता है। इसमें कुछ तीन या चार टाइप के क्वेश्चन है, तो आज हम फर्स्ट टाइप ले रहे हैं जो कि है bars in series and subjected to axial loads, जिसमें एटलीस्ट वन एंड फ्री। यहाँ पर ये क्वेश्चन है जहाँ पर ये वाला एंड फिक्स्ड है और ये वाला एंड फ्री है। इस क्वेश्चन में दोनों एंड्स भी फ्री हो सकते हैं, बट दोनों एंड्स फिक्स्ड नहीं चाहिए, कोई एक एंड फ्री चाहिए। फिर इसे सॉल्व कैसे करते हैं? इसे सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले इसा, इसका नेमिंग कर देंगे कि बार ए से B, B to C and C to D. अब इन क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको इसका एफ बी डी बनाना, बनाना पड़ता है। तो एफ बी डी बनाना हम स्टार्ट करते हैं लास्ट वाला जो फ्री एंड है उससे। तो यहाँ पर फ्री एंड वाला जो बार है सी टू डी, इस सी टू डी बार का हम एफ बी डी बनाएंगे। तो यहाँ पर ये 60 न्यूटन का फोर्स, ये कॉम्प्रेसिव फोर्स लग रहा था 60 किलो न्यूटन का। तो अगर इस बार को हमें इक्विलिब्रियम में रखना है तो हमें ऑपोजिट साइड से भी एक फोर्स लगाना पड़ेगा 60 किलो न्यूटन का, ताकि ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट करके ये बार इक्विलिब्रियम में रहेगा। फिर अब हम बढ़ते हैं आगे इस बार पे, जो कि है आपका बार बी सी। ये था आपका सी टू डी, नेक्स्ट बार है बी सी। अब इस बार बी सी पर, यहाँ पर सॉरी, इस बार बी सी पर इस पॉइंट पर जो उसका इन दोनों का इंटरैक्शन है, इन दोनों का कनेक्टिंग पॉइंट है, इस पॉइंट पे 40 किलो न्यूटन नेगेटिव डायरेक्शन में है। तो हमें ये है रिजल्टेंट, जब ये दोनों, ये दोनों बार आपस में जुड़ेंगे तो यहाँ पर रिजल्टेंट आना चाहिए नेगेटिव, अ, 40 का। तो इस बार पे कितना फोर्स होने पर यहाँ पर रिजल्टेंट नेगेटिव आएगा, तो वो कैसे पता चलेगा कि सपोज मेरे पास आंसर कितना है, माइनस फोर्टी है। यहाँ पर इन दोनों को सी पॉइंट पे, ये भी सी पॉइंट है, ये भी सी पॉइंट है, सी पॉइंट पे ऑलरेडी कितना जा रहा है, प्लस सिक्सटी जा रहा है। मुझे आंसर चाहिए माइनस फोर्टी, तो मेरा यहाँ पर वैल्यू कितना आना चाहिए ताकि मेरा आंसर माइनस फोर्टी आए। अगर मेरा आंसर यहाँ पे माइनस हंड्रेड हो तो minus hundred plus sixty answer कितना आता है, माइनस फोर्टी, जो कि फोर्टी है नेगेटिव में। तो हमें पता चला कि ये हंड्रेड न्यूटन का फोर्स यहाँ पर लगेगा और माइनस साइन इंडिकेट कर रहा है कि इसमें वो नेगेटिव डायरेक्शन में, यानी कि कंप्रेसिव लग रहा है। तो यहाँ पर फोर्स कितना है, हंड्रेड किलो न्यूटन। अब इस एंड पे फोर्स ऐसा है तो दूसरे एंड पे उसके ऑपोजिट में होगा ताकि वो इक्विलिब्रियम में रहे। तो यहाँ पर कितना आएगा, पॉजिटिव हंड्रेड न्यूटन, किलो न्यूटन। ठीक है, अब हमें बीसी बार में फोर्स मिल गया। अब हम बढ़ते हैं एबी बार के लिए। एबी बार पर हमारा फोर्स, अब यहाँ पर बी वाला जो इंटरसेक्शन है, कनेक्टिंग पॉइंट है, यहाँ पर रिजल्टेंट हमें चाहिए 20 किलो न्यूटन पॉजिटिव में। तो मुझे आंसर क्या चाहिए, प्लस ट्वेंटी चाहिए। मेरे पास ऑलरेडी कितना है, ऑलरेडी प्लस हंड्रेड है। तो अब इस, इस हंड्रेड में कितना वैल्यू डालने पर मुझे आंसर प्लस ट्वेंटी आएगा। तो अगर मैं हंड्रेड में माइनस एटी करूंगा तो मुझे आंसर प्लस ट्वेंटी आएगा। तो मतलब मुझे इस एंड पे कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, इस एंड पे मुझे 80 किलो न्यूटन का कॉम्प्रेसिव फोर्स लगाने पर जब ये दोनों ऐड होंगे तो मुझे रिजल्टेंट आ जाएगा 20 किलो न्यूटन का। अब 80 किलो न्यूटन इस साइड, अ, कंप्रेसिव है तो इस साइड भी ऐसा आ जाएगा। अगर एक एंड पे ऐसा फोर्स है दूसरे एंड पे उसका ऑपोजिट, ताकि ये दोनों एक दूसरे कैंसिल करके इक्विलिब्रियम में आएंगे। तो ये कितना हो जाएगा, 80 किलो न्यूटन। तो हमें मिल गया सभी फोर्सेस जो इंडिविजुअली इन बार्स पे एक्ट कर रहे हैं। आपको इस क्वेश्चन में पूछा होता है कि टोटल डिफ्लेक्शन कितना है वो बताओ, कि जब इस बार पे ये दो तीन बार जो सीरीज में लगे हुए हैं, इन बार के जब सीरीज में लगने पर इनमें अलग-अलग फोर्स लग रहा है, इस फोर्स की वजह से इन पर्टिकुलर बार्स में कितना डिफ्लेक्शन आएगा या फिर टोटल डिफ्लेक्शन कितना होगा। तो डिफ्लेक्शन के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है delta L, delta is L is equal to F L upon A E, जहां पर डेल्टा एल होता है डिफ्लेक्शन यानी कि चेंज इन लेंथ, एफ होता है फोर्स, एल होता है length of that section, A होता है एरिया एंड ई होता है आपका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, जो यहां पर इस क्वेश्चन में दिया है 200 जीपीए। तो अब हम क्या करेंगे, अगर हमें इसका टोटल डिफ्लेक्शन निकालना है तो टोटल डेल्टा एल कितना होगा, it will be delta L of A B plus delta L of B C plus delta L of C D. तो हमें उसके लिए क्या क्या चाहिए, डेल्टा एल में पुट करने के लिए फोर्स चाहिए, लेंथ चाहिए, एरिया एंड ई। हमें ई दिया हुआ है, एरिया के लिए यहाँ पर क्वेश्चन में डायमीटर्स दिए हुए हैं, कितने, इसका 40 दिया है, इसका 30 दिया है, इसका 20 दिया है। तो एरिया क्या होता है, pi by four D square. Area का फॉर्मूला क्या है, pi by four D square. तो इंडिविजुअली हर एक का डायमीटर दिया है। फोर्स के लिए ये वाला फोर्स हम डायरेक्टली नहीं लेते, तो वो फोर्स हमें निकालना था, उसके लिए हमने इसका एफ बी डी ड्रॉ किया और एफ बी डी से हमें सी डी बार का फोर्स मिला 60, फिर बी सी बार का फोर्स मिला 100 एंड ए बी बार का फोर्स मिला हमें 80। तो ये यहां पर दिख रहा है कि ये दोनों फोर्सेस क्या है, इस बार को कंप्रेस कर रहे हैं। यहां पर बीसी बार पे भी 100 न्यूटन कंप्रेस कर रहा है, ये सीडी बार पे भी 100 न्यूटन कंप्रेस कर रहा है। तो यहां पर हमें एफबीडी से ये भी समझा कि यहां पर ये कंप्रेसिव फोर्स आ रहा है या टेंसाइल फोर्स आ रहा है, क्योंकि उसी से हमें समझेगा कि वो डेल्टा एल जो है चेंज इन लेंथ वो कंप्रेसिव है, कम होने वाला है या बढ़ने वाला है। तो इसके बाद हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर अपना डिफ्लेक्शन निकाल निकाल लेते हैं, delta L of A B. Delta L of A B में अब क्या क्या पुट करना पड़ेगा, force of A B. Force of A B कितना है, minus eighty kilo newton, minus of eighty, one minute, minus eighty kilo newton. अब वो हमें न्यूटन में चाहिए क्योंकि यहाँ पर हमारा यूनिट होता है न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो यहाँ पर 80 किलो न्यूटन, किलो यानी कि ten raise to three, force into length. अब सपोज इस बार की लेंथ यहाँ पर 1 मीटर है, यहाँ पर 1.2 मीटर है एंड यहाँ पर, अ, 2 मीटर्स है। तो अब हम यहाँ पर लेंथ कितना है, 1 मीटर, तो 1 into ten raise to three क्योंकि हमें एम एम में चाहिए। Then area, area क्या होगा, फॉर्मूला क्या है, F L upon A E. Area क्या है, pi by four D square, D कितना है, 40 है डायमीटर, उसका स्क्वायर इंटू ई, ई क्या है, 200 जीपीए, उसे एम एम स्क्वायर में करेंगे तो टेन रेज टू थ्री होता है, तो 200 into ten raise to three. Okay, तो यहां पर हमें delta L of A B मिलेगा। सिमिलरली इसी तरह से delta L of B C आ जाएगा और फिर delta L of C D आ जाएगा। अब इन तीनों के डेल्टास को हम एक साथ ऐड करेंगे तो हमें टोटल डिफ्लेक्शन आ जाएगा। तो total delta L, delta L total तो total delta L will be equal to कितना, प्लस और minus of delta L A B plus और minus of delta L B C and plus और minus of delta L of C D. अब ये प्लस एंड माइनस क्यों? क्योंकि यहां पर फोर्स कंप्रेसिव था तो ये माइनस आने वाला वैल्यू, इसका फोर्स भी यहां पर कंप्रेसिव है तो इसका भी आंसर माइनस आने वाला है, इसका फोर्स भी कंप्रेसिव है, इसका भी आंसर माइनस आने वाला है। तो यहां पर ये माइनस वैल्यूज आ जाएगी, तो जो आपका रिजल्टेंट आंसर आएगा उस पर प्लस या माइनस साइन होगा। अगर प्लस रहा तो मतलब इन सब फोर्सेस लगने के बाद इन बार्स में होने वाला है टेंसाइल फोर्स, यानी, यानी कि वो एलोंगेट होने वाला है। अगर माइनस आता है तो वो क्या होता है कि उन बार्स में आपका कंप्रेसिव फोर्स लग रहा है और उसकी अगर टोटल लेंथ इतनी थी तो वो कंप्रेस होकर इतनी होने वाली है। तो हमें इस क्वेश्चन में निकालना आता है टोटल चेंज इन लेंथ। तो ये था आपका टाइप वन क्वेश्चन। इसमें सबसे पहले आपका इंपॉर्टेंट है एफबीडी ड्रॉ करना, क्योंकि अगर आपका एफबीडी में ये फोर्सेस गलत हुए तो यहाँ पर फॉर्मूले में पुट कर देना आपके सारे फोर्सेस गलत हो जाएंगे और फिर आपके सारे आंसर्स गलत आएंगे। तो इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है ये एफबीडी ड्रॉ करना। और हमेशा स्टार्ट करते हैं हम फ्री एंड से। अगर आपका ये एंड फ्री होता और ये फिक्स होता तो हम स्टार्ट करते हैं इस साइड से, बट अब की बार हमारा ये एंड फ्री था इसलिए हमने इस साइड से स्टार्ट किया। फ्री एंड से क्यों? क्योंकि फ्री एंड पे हमें फोर्स दिया हुआ है और फिक्स एंड पे हमें फोर्स दिया हुआ नहीं होता, इसलिए हम स्टार्ट करते हैं फ्री एंड से। एफबीडी बनाया और हमने फोर्सेस निकाल लिए कि कितने कितने फोर्सेस लगने वाले हैं। Then last में फॉर्मूले पुट किया एंड वैल्यूज निकाल लिए। तो इस तरह से हम सॉल्व करते हैं अपने ये वाले क्वेश्चंस, कौन से, bars in series and subjected to axial load, और जिसमें एटलीस्ट वन एंड फ्री हो या फिर बोथ एंड फ्री रहे तो भी कुछ दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से हम सीख लेते हैं इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना। अगर आपको मेरा पढ़ा समझ में आ रहा है तो मेरे, अ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ मेरे वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you.